नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका हमारी यूटउब चैनल पर अज हम कर बात करेंगे पिशाव की प्रोवन के बारे में पिशाव ना आना या पिशाव रुख रूख करांस। दोस्तों, जब किसी कार्ण सम मुतराश्य मेरे रिकावट होती है, तो पिशाव आना बंद हो जाता है। ऐसे में रोगी को पिशाव लगने का एहसास तो होता है, पर उन्य पिशाव नहीं आता है। मुत्र ना आने पर पेट के निल्चे का भाग फुला हुए मैसूस होता है क्योंकि मुत्राश्य में पिशाव ही कठ्था हो जाता है। इसी तरह से कभी कभी किसी कारणे से मुत्राश्य में पिशाव जम्मा ही नहीं होता। ऐसे में रोगी को पिशाव का अंभवी नहीं होता इसे मुतर नाश कहती है इन दोनों रोगों में पिशाव आना बंदो जाता है और रोगी को अधिक कश्ट होता है दोनों रोगों में फरक सिर्फ इतना है कि मुतर नाश में मुतराश्य में पिशाव नहीं बनता इसलिए र करने के पिशाब आते हैं पुरुषों में उमर बढ़ने के सत कई बार प्रस्टेट गलड बड़ जाता है जो यूरीन ब्लोकरण बन जाते हैं यूरीन इंफेक्शन से ही कई प्रेलून उसके बताने जा रहे हैं जिनकी साहिता से आप इस में से चुटकार आप पा सकते हैं तो यह जानते हैं उनको के बारे में खरबूजा और ककड़ी का रस इनका सेवन करने से यूरिन ज्यादा बनता है जिन लोग को पिशाब ना बनने या कम बनने के समस्य हो तो उ आजे गिलास पानी में आजा गिलास लोकी का रस चार चमच मिशरी विसी हुई और एक ग्राम कलमी शोरा मिलाकर पीने से पिशाब के उरकावर दूर होती है और पिशाब आना शुर हो जाते हैं एक ही खुराक इसकी कावी होती है अगर असर नहीं हो तो एक गंटे बाद ए इसमें कुछ भी नहीं मिलाना इस से पिशाब साफ और खुलकर आता है रुक रुक कर बूंद बूंद आना बंद हो जाता है सुबह शाम ये पानी बीने से छोटी गुर्दय की पत्री भी निकल जाती है अगर पिशाब ना आने से तेज पीड़ा हो रही हो तो सोट का बरी बारीग चुरन बनाकर तिन ग्राम चुरन दूध में मिश्री मिलाकर सेवन करने से बहुत लाब मिलता है। छोटी लाइची के बरिक चूरन को दो ग्राम मात्रा में केले की जड़के 20 ग्राम रस के साथ सेवन करने से मुत्र का व्रोध खत्म हो जाता है 25 ग्राम आमले को 400 ग्राम जल में उबाल ले 25 ग्राम कवा से जब शेश रह जाए तो थोड़ से गुर्ग के साथ 7 करने से मुत्र कच्च की विक्रती नश्ट जाती है इसके साथ शूल, रक्तपित और जलन में भी लाब मिलता है सूर्ज मुखी के 10 ग्राम बीजों को खूब बरिक पीस कर जल के साथ 7 करने से भी पिशाब के रोगों में लाब मिलता है 50 ग्राम जीरा और 50 ग्राम मिशरी दोनों को कूट पीस कर चूर्ण बनागर कपड़े से छान ले इस चूर्ण को 5 ग्राम मात्रा में जल के साथ 7 करने से पिशाब नान की समस्याट ठीक हो जाती है तो दोस्तों ये तिक ग्रेलो पाए जिन की साहिता से आप इस समस्याट चुटकारा पा सकते हैं आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारिया लेकर आते रहेंगे इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकों को जुरूर दबादना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके आप अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार